Tadka_travels में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बिहार की ट्रेडिशनल डिश Pitha, जिसे हम दाल Pitha भी कहते हैं और इसकी स्टफिंग हम आलू से भी भर के करते हैं और दाल से भी करते हैं और यूपी में इसे फरा कहते हैं। ये बहुत ही हेल्दी डिश होता है क्योंकि ये भाप में पकाया जाता है उबाल कर। तो इसे ज़रूर बनाएं, अपने किचन में ज़रूर शामिल करें इसे। इसे बनाने के लिए हमने आलू ले लिया है धो के छील के और इसको हम दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। ये आलू हमारे उबल गए हैं, इसको हमने छान लिया है पानी को और अब हम इन आलूओं को मैश करेंगे। इस आलू, सारे आलू हमने तोड़ दिए हैं और गरम में ही इसे हमें मैश कर देना है। ये आलू हमारे मैश हो गए हैं। अब इसके मसाले के लिए हमने धनिया पत्ती और मिर्ची और अदरक को काट के रख लिया है और हम एक गैस पे पैन चढ़ाएंगे और इस कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे। ये तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम अब जीरा डालेंगे एक चम्मच। इस जीरे को थोड़ा सा हम तड़कने देंगे और उसके बाद हमने जो अदरक लिया था उसको कूट के हम इसमें डाल लेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। फिर हमने जो हरी मिर्ची काट रखी थी उसको भी मैंने ऐड कर दिया है। आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इसी बीच हम थोड़ा सा हल्दी भी डाल देंगे और इच्छा है तो लाल मिर्च का पाउडर भी आप डाल सकते हैं। और हमने एक कटोरी मटर रखा था उसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया इन मसालों में। इससे मसालों का टेस्ट और अच्छा आएगा। और थोड़ा नमक भी डाल दिया मैंने और थोड़ा सा इसे कुक कर लिया। थोड़ा थोड़ा भून लेंगे इसको हम। और धनिया पत्ती काट के रखी थी मैंने, उसको भी मैंने डाल दिया। फिर आलू जो रखा था हमने मैश करके उसको इसमें डालेंगे और अच्छे से चला के इसको मिला लेंगे। ये हम आलू को अच्छे से मिला रहे हैं इसमें ताकि ये सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो थोड़ा देर इसे हम भून लेंगे। पाँच मिनट आलूओं को भून लें आप तो टेस्ट अच्छा आ जाएगा इसका। ये आलू हमारे भून गए। अब इसमें हम नमक ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हम, हमने ये मटर में थोड़ा सा डाल रखा था इसलिए उसी के हिसाब से डालेंगे, नहीं तो ये फिर ये ज़्यादा हो जाएगा। और ये आलू हमारे भून के तैयार हैं। अब इसको हम एक प्लेट में थाली में निकाल के रख लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। इसकी हमें स्टफिंग करनी है।
अब हमने पैन में पानी डाल के गर्म कर लिया आटा लगाने के लिए। ये हमने लगभग एक किलो चावल का आटा लिया है और इसमें जो हमने पानी गर्म किया था, उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और चमचे से चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे। पानी गर्म है तो हाथ जलेगा, इसलिए मैंने पहले चमचे का यूज़ किया है। हाथ का यूज़ मैं फिर बाद में करूँगी। तो ऐसे ही चलाते हुए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, एक ही बार ज़्यादा नहीं डालना है। हम इन आटे में इन पानियों को ऐसे थोड़ा थोड़ा मिक्स कर देंगे ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छी सी बाइंडिंग बन जाए। अब हाथ से हम इसको गूँथ रहे हैं और जहाँ ज़रूरत हो तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ये आटा हमारा गूँथ चुका है और ये पीठे के लिए रेडी है बनाने के लिए। इसको हम मसल के अच्छे से रख लेंगे। अब हम इसकी एक लोई काटेंगे और इसको दोनों हाथों से गोल करते हुए गोल कर लिया हमने और दोनों अंगूठों के बीच में प्रेस करते हुए कटोरी जैसा शेप देंगे। ये देखिए ऐसे चावल का आटा तो थोड़ा सा साइड से फट सकता है, फटेगा हल्का हल्का। इसको अच्छा से एक हमने शेप दे दिया और बीच में इसमें हम आलू का जो हमने मसाला तैयार किया था उसकी हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। ये हमने मसाला ले लिया और दोनों हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से दबाते हुए धीरे धीरे इसका हम एक शेप देंगे। शेप आप कोई सा भी दे सकते हैं जो आपसे बन जाए, जो आपको अच्छा लगे। ये हल्के हल्के हाथों से दबा के हमने ये Pitha तैयार कर लिया। ऐसे ही हम सारे पीठे तैयार कर लेंगे। ये Pitha हमारा रेडी है। अब भगोने में हमने आधा भगोना पानी डाल के रखा है गर्म होने के लिए और ये जब उबाल आ जाए तो इन पीठों को हमने इसमें डाल देना है। ये पानी हमारा उबलने लगा। अब एक एक करके इसमें पीठों को हम डाल देंगे। ये हमने Pitha को इसमें डाल दिया। अब इसको बीच में चला देंगे, नहीं तो नीचे से ये चिपक जाएंगे पानी में। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे और पाँच से दस मिनट के अंदर ये Pitha हमारा पक जाता है। और ये जब पानी में ऊपर आने लगे तो समझ जाओ कि ये Pitha पक चुका है। ये हमारा Pitha तैयार हो गया है। अब इसको एक एक करके निकाल लेंगे हम और थोड़ा इसे ठंडा करेंगे। ये हमने थाली में सारे पीठों को निकाल दिया है और ये हमने इसकी प्लेटिंग कर दी है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है और आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसका लुत्फ़ उठाएं। Thank you.